साथियों, KV techniques चैनल पर आपका स्वागत है। अगर आप मध्य प्रदेश से हैं या मध्य प्रदेश के कर्मचारी हैं तो आप चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए और पास वाली बेल पर प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। तो साथियों, बिना समय गंवाए जानकारी को स्टार्ट करते हैं।
साथियों, पहली बड़ी खबर, शिक्षा विभाग को आदिम जाति के स्कूलों में विलय की तैयारी। बड़ी खबर भोपाल से निकल के आ रही है। मध्य प्रदेश की शिवराज सिंह सरकार ने आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा संचालित शासकीय विद्यालयों को स्कूली शिक्षा विभाग में विलय करने के लिए संयुक्त कमेटी का गठन कर दिया है। इस कमेटी को एक साल का समय दिया गया है। दिसंबर 2021 तक कमेटी अपनी अनुशंसाएँ सरकार को सौंप देगी, जिसके आधार पर विलय संबंधी कार्रवाई शुरू होगी। आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश वर्ष 2023 की कार्य योजना एवं नीति बनाने के लिए स्कूली शिक्षा विभाग और आदिम जाति कल्याण विभाग के अधिकारियों की एक संयुक्त कमेटी का गठन किया गया है। गठित कमेटी समिति सदस्य आदिम जाति कल्याण विभाग के कार्यों का स्कूली शिक्षा विभाग के विद्यालयों के साथ विलय संबंधी प्रस्ताव पर अपने अनुशंसाएँ दिसंबर 2021 तक सौंपेंगे। यह समिति आयुक्त लोक शिक्षण श्रीमती जयश्री कियावत की अध्यक्षता में गठित की गई है। समिति के अन्य सदस्यों में आयुक्त आदिम जाति विकास श्री संजय सिंह, उप सचिव लोक शिक्षण श्रीमती अनुभा श्रीवास्तव, उप सचिव आदिम जाति कल्याण विभाग के श्री दिनेश श्रीवास्तव, अपर संचालक लोक शिक्षण सुश्री कामना आचार्य, अपर संचालक आदिवासी विकास श्री विक्रमादित्य सिंह, संचालक लोक शिक्षण श्री डी के कुशवाहा, अपर संचालक लोक शिक्षण श्री के के द्विवेदी, उपायुक्त आदिवासी विकास श्रीमती सीमा सोनी शामिल है। अगली बड़ी खबर, दो दशमलव तीन छह लाख अध्यापकों की बड़ी खबर, हर महीने मिलेगा दो हजार चार सौ रुपये तक का फायदा। राज्य सरकार ने अखिल भारतीय सेवा के अफसरों की अंशदायी पेंशन निधि सीपीएफ में चार फीसदी हिस्सा बढ़ा दिया है। अब राज्य के तीन लाख छत्तीस हजार से ज्यादा कर्मचारियों को यह लाभ देने पर विचार कर रही है। इस बारे में अंतिम निर्णय जल्द लिया जाना है।
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
इससे प्रत्येक कर्मचारी को हर महीने एक हज़ार छः सौ से दो हज़ार चार सौ रुपये का तक लाभ होगा। इस वृद्धि पर हर महीने तिरपन करोड़ छिहत्तर लाख रुपए का अतिरिक्त खर्च आएगा। सालाना यह खर्च 645 करोड़ रुपए के करीब होगा। साथ ही ऐसे कटौती होगी, यदि कर्मचारी का वेतन हर महीने चालीस हज़ार रुपये है तो अभी तक वेतन से दस फीसदी राशि सीपीएफ में कर्मचारी के वेतन से काटी जाती है, जो चार हज़ार रुपये के लगभग होती है। इतनी ही राशि सरकार मिलाती है तो यह कटौती बीस फीसदी यानी हर महीने आठ हज़ार रुपये हो जाती है। प्रस्तावित कटौती में कर्मचारी के हिस्से में से दस परसेंट राशि काटी जाएगी, लेकिन चौदह प्रतिशत राशि हिस्सा सरकार मिलाएगी। इस तरह सरकार को प्रत्येक कर्मचारी के हिस्से से एक हज़ार छः सौ से लेकर दो हज़ार चार सौ रुपये तक का मिलाना होगा। अभी तक चार हज़ार रुपये सरकार अपने हिस्से की मिला रही थी, लेकिन अब पाँच हज़ार छः सौ रुपये मिलाएगी। इन कर्मचारियों की होती है सीपीएफ में कटौती। 2005 के बाद प्रदेश में एक लाख कर्मचारी शासकीय सेवा में आए, जिनका सीपीएफ कटता है। इस परिधि में अध्यापक संवर्ग में आने वाले दो दशमलव तीन छः लाख अध्यापक भी शामिल हैं।
इस तरह तीन दशमलव तीन छह लाख कर्मचारी इस दायरे में आते हैं। अगली बड़ी खबर मध्य प्रदेश में कलेक्टर के खिलाफ तहसीलदारों की हड़ताल। विशेष खबर भोपाल से निकल के आ रही है। अनूपपुर के कलेक्टर चंद्रमोहन ठाकुर एक बार फिर सुर्खियों में। पिछले सप्ताह इन्होंने कांग्रेस विधायक का क्रेशर इसलिए सीज कर दिया था क्योंकि उसने भरे मंच से भारतीय जनता पार्टी का विरोध किया था। कांग्रेस कार्यकर्ताओं को कुछ नहीं कर पाए, लेकिन मध्य प्रदेश के तहसीलदारों सहित उनके अधीनस्थ सभी कर्मचारी हड़ताल पर चले गए, क्योंकि कलेक्टर चंद्रमोहन सिंह ठाकुर ने कोतमा नायब तहसीलदार के खिलाफ प्रश्न दर्ज करवा दिया है। मध्य प्रदेश राजस्व अधिकारी संघ द्वारा अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू की गई है। जिला सतना की उचियारा तहसील में नायब तहसीलदार शैलेंद्र बिहारी शर्मा के ऊपर जानलेवा हमला हुआ था। मामले में नामजद आरोपित अब तक फरार है। कोतमा जिला अनूपपुर के अनुविभागीय अधिकारी तहसीलदार एवं तहसील के कर्मचारियों के साथ स्थानीय अधिवक्ताओं से अभद्रता की गई। इनके विरुद्ध भी किसी तरह की कार्रवाई नहीं की गई है, जिसके विरोध में मध्य प्रदेश राजस्व अधिकारी संघ अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चलाया गया है। आखिरी और बड़ी खबर जो कि ओल्ड पेंशन को लेकर है, क्या है एनपीएस और क्या है इसमें खामियां, आइए देख लेते हैं। पहले सरकारी नौकरी को लेकर लोगों की सोच थी कि सरकारी नौकरी मतलब बुढ़ापे में पेंशन के रूप में सहारा, लेकिन नई पेंशन योजना से इस मायने को बदल कर रख दिया है। नई पेंशन योजना के तहत लगे कर्मचारियों के बुढ़ापे का सहारा छीन सा गया है। नई और पुरानी पेंशन योजना में पेंशन राशि के कई गुना अंतर है, जो कर्मचारी के साथ साथ उनके परिजनों की चिंता भी बढ़ाने वाला है। 2004 में लागू इस योजना के विरोध में सभी कर्मचारी शिक्षक संगठन अपनी जद्दोजहद कर रहे हैं, परंतु कुछ तब्दीलियों के साथ अब यह नई पेंशन योजना पूरे देश में लागू हुई। इसके अलावा एनपीएस में जीपीएफ की सुविधा लागू नहीं है। ग्रेजुएटी अस्थायी है। एनपीएस में सेवानिवृत्ति पर शेयर बाजार पर आधारित धन मिलेगा और उस पर भी आयकर देय है। महंगा भत्ते का कोई प्रावधान नहीं है। ऐसे ही एक उदाहरण देख लेते हैं। हाल ही में रिटायर हुए एक प्रबंधक जिसकी नियुक्ति जुलाई 2011 में हुई थी, उनकी सेवानिवृत्ति के समय मूल वेतन उनचालीस हज़ार एक सौ रुपये था। नई पेंशन योजना के तहत एक हज़ार दो सौ तेईस रुपये प्रति माह पेंशन मिल रही है, जबकि पुरानी पेंशन योजना के तहत यह पेंशन राशि उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये और महंगाई भत्ता अलग से मिलता है। एनपीएस की क्या है खामियां, आइए देख लेते हैं। केंद्र सरकार द्वारा सरकारी कर्मचारियों के लिए पूरे देश में एनपीएस को 1 जनवरी 2004 से लागू किया गया है, जिसके तहत प्रत्येक कर्मचारी की बेसिक सैलरी से 10% राशि की कटौती होती है और उतनी ही राशि सरकार द्वारा जमा की जाती है। सेवानिवृत्ति के समय इस राशि का 60% का भुगतान सेवानिवृत्ति की राशि में नकद के रूप में कर्मचारी को मिल जाता है और 40% प्रीमियम के रूप में पेंशन प्रदान की जाती है। इस पेंशन का भुगतान शेयर बाजार पर आधारित बताया जाता है, जिसकी राशि भी निश्चित नहीं है, जबकि पुरानी पेंशन योजना में निश्चित थी और वेतन का 50% हिस्सा थी। ऐसे में कर्मचारियों को नाम मात्र की पेंशन राशि मिल पाती है।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.